ये हैं बॉलिवोड की वो मशूर अभिनेत्रिया जिनकी कभी महेश भट्ट ने बदली थी किस्मत महेश भट्ट बॉलिवोड के मशूर फिल्म निर्माता और निर्देशक हैं महेश भट्ट की फिल्में कम लागत में अधिक मुनाफा करती हैं महेश भट ने बलेवुड में कई नए चेहरों की एंट्री करवाई है महेश भट बलेवुड में कई अभिनेत्रियों को लॉंच कर चुके हैं महेश भट द्वारा लॉंच की गई Heroine National Award तक पा चुकी हैं आज हम आपको उन अभिनेत्रियों के बारे में बताने वाले हैं, जिनका करियर महेश भट की बज़े से चमक गया अनुअगरवाल अनुअगरवाल की फिल्म आशिकी 1990 में रिलीज हुई थी ये फिल्म बहुत ही ज्यादा सपल हुई और अनुअगरवाल को भी काफी लोकप्रियता मिली इसके बाद अनुअगरवाल को कई फिल्मों के प्रस्ताव मिले लेकिन 1999 में इंकाकार एक्सिडेंट हो गया जिसके बाद वे आध्यात्म में चलीगी सनी लियोनी सनी लियोनी पॉर्न इंडिस्ट्री में काम कर चुकी है सनी लियोनी को बिग बॉस के घर में देखा गया इसके बाद महिश भट ने सनी को अपनी फिल्म डिस्म दो में साइन कर लिया इस फिल्म में सनी ने बहुत बोर्ड सीन दे और उनको काफी लोकप्रियता मिली कंगनारानौत ने बॉलेवुड में फिल्म गैंस्टर से डेब्यू किया ये फिल्म 2006 में रिलीज हुई थी देखते ही देखते कंगना बॉलेवुड की क्वीन बन चुकी है आज कंगनारानौत बॉलेवुड की मशूर सुपरस्टार है और कई ब्लॉकबस्टर फिल्में दे जकी है बिपाशा बासू बिपाशा बासू को बॉलेवुड में फिल्म अजनभी से डेब्यू का मौका मिला ये फिल्म 2001 में रिलीज हुई इस फिल्म से बिपाशा को लोकप्रिय अता मिली इसके बाद बिपाशा 2002 में फिल्म राज और जिसम में भी नजर आई जिससे उनका स्टारडम बढ़ गया पूजा भट महेश भट ने अपनी बेटी पूजा भट को बॉलेवुड में डेव्यू करवाया पूजा में फिल्म डैडी से अभिने करियर की शुरुआत की उस समय पूजा 18 साल की थी इसके बाद पूजा दिल है की मानता नहीं चाहत सडक और जखमी जैसी कई सपल फिल्मों में काम कर चुकी है